हेलो दोस्तो ऐसे हो आप सब उम्मीद करता हूं सब लोग ठीक होंगे लोगडाउन के नेमों का सही से पालन कर रहे होंगे अपनी हेल्थ का ख्याल रख रहे होंगे मैं दिलीब कुमार अपने यूट्यूब चैनल मकैनिकल ट्यूटर पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हुआँ जैसा कि आप सब को पता है हमारी क्लासे चलरी चली है एक एक क्लास चलती है इस्टरंद और मटीरियल की तो यह जो आपने सब लिया हुआ हम अब तक तीन लेक्चर कर सुके हैं और उसमें हमने पड़ा था बेसिक कंसेट पड़ा था टाप्स अप लोड पड़े थ थे सारे टाइप के हमने लोड पढ़ लिए थे अब उन लोड के एफेक्ट पढ़ेंगे दीमें दीमें क्योंकि जब तक हमको लोड नहीं पता चलेगा किस मेंबर पर क्या लोड लग रहा है तो उस लोड की वैसे क्या एफेक्ट आएगा उस मेंबर पर वह भी नहीं पता कर कपाइं также क्ल्म थी प्रिस्टिंग क्या होता है वेलिंडिंग में धर बंडिंग मोवेट सब्द्छ को प्रिस्टिंग मुटा वक्साइब ममấंग दोतर आपने विलनाम अपने नाम सुझाह तो फोस्टिव यह को एक बोगस्टिव यह इन जरीडी मोउटिव doc तो यह आज मैं डिसकस करूंगा बेंडिग मूइंट सेंग और ओगिंग दोनो और हम डिसकस करेंगे टाइपस अप सपोड यह होते हैं , इधर देखना , ज्यादा समय ना लेते हुए , सबसे पहले किस किस एक्जाम के लिए यह सेशन है वह देख लेते हैं , उसके बाद हम मजा नहीं आएगा नहीं तो फिर बोलो कि सर हमने वीडियो तो देखेते तब तो समझ आया बात में पता ही नहीं चला क्या हुआ है तो साथ ही साथ क्या करो कॉपी नोट्स लेकर बैठो कोई बीचीज अगर यहां बता रहे हैं उसे साथ साथ क्या करो लिख लिया करो अपने अग्जाम होते हैं उसके बाद पी एस यूज एक चीज दो किलियर हो गई जहां पर टेकनीकल आता है टेकनीकल सेक्षन जहां पर पूछे जाते हैं उन सब के लिए बैनीफिट है यह वाला लेक्टर सारे लोग देख सकते हैं किसी को कोई दिक्कत नहीं आएगी यकीन मानो सारा सेसन एक बार कम्पलीटली देखो स्टरंटिंग से एंड था एक्सप्जच क कोंप्लीटで देखो एक सब्रेट अँप्लीटी पंदिले और देखो कितना मजा आता है अगर मजा ना था तो फिर बोलना बात में किलियरına और बसली बाकि ह्तलों कॉई सेक्शन में तatoon क 내일Filुं मूवेंट कि एया देख्ते रहें we are we are many है भुम है भी इस हम बात करेंगे प्यॉर बेंडिंग क्या होता है फिर बेंडिंग पूर्च कौसे होते है है हा॥ और लोल मपिर बेंडिंग की बात करऊ नंक प्यूर्वेंडींग मुवेंट या फिर कई बार ऐसे भी बोल देता है प्योर्वेंडिंग और बेंडिंग किलियर है न? तो प्यूर्वेंडिंग की बात करेगा तो प्यूर्वेंडिंग क्या होता है when when to equal and opposite प्रिप्जित, क्योंके एंपोजित, बन्योम्मूम्ट, बन्योम्मूम्मूम्मै असदीन, व्यूजित एक्सिस और दा मेंबर और बीम क्लियर है इसका मतलब क्या है अभी मैं यहां पर बीम बनाऊंगा वहां से समझना चीजों को उसके बाद हम पता करेंगे यह बैंडिंग मुवमेंट जो हमारा होगिंग है सेगें कि मैं एक कोई मेंबर लिया यह कोई मेंबर इदर देखते रह सबको दिखाई दे रहे हैं यहां यहां पर मैं कुछ फोर्स लगा रहा हूं एक फोर्स मैंने यहां लगाया एक फोर्स मैंने ऐसे लगा दिया सेंड फोर्स मैंने इधर लगा दिया मालो यह कोई F है यह भी क्या एफ यह इदर देखना सेंड़ एक्वल एक्षेज एक यह उपर यह जो जा रही हो कि लॉंगिट्विट्वन लेक्स तो यह जो कपल है वह इसको क्या कर रहा होगा उपर से कंप्रेश कर रहा होगा और नीचे से इलॉंगेट कर रहा हुगा अगर मैं बनाना चाहता हूं इधर दीगना क्या मैं बोल सकता हूं after compression यह कहीं यहां और यह कहीं यहां और और यह कहीं यहां पहुच यहां पहुंच दिया होगा आ वह जानी है Hem यह वाला फम वान यह वाला अ फैबー यह वाला फैवर कि यह पूंचकिया होगा ऐग क्या कुछ इस तरह का रेंग्जमेंट बना हुग बह देखते रहे न सब.. इस तरह काम को दिखाई दे रहा हूँ.. ये जो बीम है .. इस तरह से क्या होगी होगी मेंस इधर भी bending लगाए या बेंडिंग कृपल लगाए या बेंडिंग कपल लगाए दोना एक्वल एड अपोजिट बेंडिंग कपल जब लगते हैं इसी को बोलते हैं प्योर बेंडिंग इसको मतलब यह हुआ पूरी बीम पर कहीं भी देख लो सेम अमाउंट बेंड़ नजर आ रहा हुआ कोई भी मेंडिंग मुवमेंट का चेंज नहीं नजर आ रहा है इसको बोलते हैं लुवर फाइबर जहां कंप्रेस हो रहा है और लौर फाइबर जिसमें हमारा क्या हुँ रहा है ऐसे ही bending moment को बोलते हैं सेगंग बेंडिंग मूवमेंट यह जो एक्जामपल किसका है यहां लिख लेना एक्जामपल क्या कि सेगंग इसका मतलब बीच में कहीं न कहीं आते आते एक ऐसा होगा जिसकी लेंद पहले फाइबर के बराबर होगी चेंज नहीं होगी उसी फाइबर को बोलते हम न्यूट्रल फाइबर इदर देखना तो यहां पर बीच में कहीं हमको दिखाई दे रहा हुआ कुछ इस तरह एगा तो इसको हम बूलेंगे अपर फाइबर लिख सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं अपर फाइबर अपर फाइबर इसको लिख सकते हैं क्या बॉटम फाइबर बॉटम फाइबर लिखते रहे ना बॉटम फाइबर यह क्या अगरा एलोंगेट और यह क्या अगरा एक कंप्रे प्रॉशम में और यह हमारा न्यूट्रल फाइवर जो मोस्ट इंपोडेंट है क्या है ये न्यूट्रल फाइवर और मैं यहाँ पर लिख सकता हूं न्यूट्रल फाइवर क्या होता है इस दा फाइवर वूज लेंथ रिमेंसेम लेंथ रिमेंसेम आफ्टर आफ्टर एप्लाइंग प्योर बेंडिंग मुमेंट यह बेंडिंग मुमेंट क्लियर है सबको इसका कोई एक सेंटर होगा जिसके अबाउट क्या कर रहा होगा यहां तक की जो डिस्टेंस होती है इसे बोलते हैं रेडियस और यू जाएगी इसलिए यहीं पर क्या कर लो डिसकस कर लो इसको बोलते हैं हार क्या है हमारी रेडियस और लिखले ना रेडियस और कर लिखें क्लियर ना यहां यह सब्सक्राइब क्लियर अब koris 지역 ही और जो bottom five वो क्या हो आइसे ही Kum क्लिम मूवंधका क्या बोलते हैं सेगिंग मूवंइंट बोलते हैं यह भषक सेचंग में दें बन्द हो बन्द होग है क्योंकि ये इधर बेंडिंग लगा है क्या मैं इस यू इस डिरेक्शन में इं लग रहा होगा यहां से लेकर यहां कि अगर मैं कोई इस दिस्टन्स दी बताता हूं तो यह तो एक बांद से लगा और एक बांड यह व्यां फिले लगे हुए और एसे रहे दीट ही अब बंदिंग करें अब दूसरी चीज़ क्या यह जो बेंडिंग हो रही है किस प्लेन में हो रही है और इस बेंडिंग को हमने सेंग बेंडिंग मुवमेंट भूला है तो यह कौन से प्लेन में हो रही है इसको बोलते हैं वर्टीकल बेंडिंग मतलब वर्टीकल प्लेन में हो रही है एक होती है होरीजॉंटल प्लेन में उसे बोलते है horizontal bending इसी को मैं ऐसे भी बेंट कर सकता हूं अंदर की साइट तो यह horizontal plane हो गया ऐसे अंदर की साइट जा रहा है horizontal plane यह उपर वाला vertical plane है तो अगर vertical bending है वो क्या होगी है सेग होगी या hogging होगी ऐसा जरूरी नहीं है सेग होग तो हमारा बताएगा अपर और neutral surface वो कौनसे plane में लाई करेगा वह बहुत जरूरी है जानना और neutral axis कौनसी वाली axis होगी वह भी बहुत जरूरी है जानना क्या इतना clear सबको अभी मैं next वाले जो diagram बनाऊंगा उसमें अभी डिसकस करेंगे क्या यहां सबको clear है कि second bending moment कब बोलेंगे जब compression होगा कौनसा फाइबर अपर फाइबर bottom फाइबर क्या होगा टेंशन में होगा तब second bending movement और radius अब कर वेचा सबको clear है neutral fiber वो fiber जो length के along होगा हमारी beam के length के along होगा और उसकी length after bending भी क्या रहेगी सेम रहेगी ऐसे फाइबर को बोलते है neutral fiber क्या इतना clear सबको अब मैं बना रहा हूं इदर देखना अब मैं vertical bending का केस ले रहा हूं वहां पर हमें समझना है neutral surface क्या होता है और उसके बाद neutral axis क्या होती है clear है अभी होगिंग भी मैं बताऊंगा होगिंग भी बताऊंगा चलो होगिंग डिसकस कर लेते हैं एक बार उसके बाद vertical bending की बात करेंगे second bending moment सको समझ आ गया अब हम बात करेंगे होगिंग बेंडिंग मूवेंट की अधर देखना है यह तो सेगिंग था अब हम बात कर रहे हैं होगिंग बेंडिंग मूवेंट होगिंग होगिंग बेंडिंग मूवेंट जस्ट उल्टा है कि इसमें जो अपर फाइबर होगा हमारा अपर फाइबर वो क्या होगा कि अलोग कोई गज्म विसके अंदर करrale एप सब मुझे सवरू फैक्ट और इसफूंदी हो दो आएगी और फंदरर करने लुर्म सबस्थ्रेश होगे और इसके अंदर के अधिसाल डावड में नहीं रहा रहा है कि अगर बोलता है अपर फाइबर में कौन सी श्ट्रेस आती है टेंस इल स्ट्रेस आती है कंप्रेसिव आती है यह इसको थोड़ा दू अब डाइग्राम बना रहे हैं यह हमारा बीम था और यह क्या था कि यहां पर से क्या करना है तो जो बंडि मुवमेंट अब लगेगा इस तरह से नहीं लगेगा देखो यह भाई दौन बीच में डिश्टेंस क्या है डिश्टेंस है तो हमारा यह बेंडिंग कपल लग गया है इधर भी बैंडिंगे का पल लगा तक कि तक का यह came आ तकक कि यहां कि पर हो यहांपे लेख। यहां पर सबको यह यहां पर पहुंच गया हुगा यह फाइबर सब्सक्राइब pare बढत par किया देखो लिषार को टो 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 टेखा ही देगा डिखाया जो वहां दीखरा-था और मिए इसकी सब करेंस का जो किए न केदना केलियर सबको कि भीज में फाइवर होगा तो सब जाने हैं फाइवर कौन सा होगा इसको बोलते हम न烨 फाइबर लो पर हम फाइबर अब यह क्या हो गया टॉफाइबर जोकी हो रहा है डॉट्फाइबर यह क्या होगfrage कि यहां सघ्वाक दिक्कत नहीं होगी किसी को और यह कहीं जाके हर एक सेंटरी मैंक कर रहे होगे ि एक्स ज To आनध्रोगर के दिक्रेंटर और यहां से लेके कहां तकी डिश्टेंस आए यह woods基ी यह टो यह जो डिस्टेंस है इसको क्या बोलते हैं रेडियस ओफ कड़वेचर जो अभी हमने डिसकस किया था रेडियस और कि यह एक तो टॉफ फाइवर पर कॉनसा होगा टेंसान से साइल इस्ट्रेस आईगी यहफिर यह फिर इलोंगेट होगा यह वाला क्या होगा कंप्रेश्व होगा इसमें इस्ट्रेस आएक किलियर है इतना याद रखना है क्र Griff jakiś क्रोसे менुज में क्या से मिपन हें सब्झेटाते हिने टो क्रॉसेक्षन के हम एक साथ देखते हैं क्या होता है लेग साड़ में देखते हैं किस सारी का Saag ने-गेतिफ हें और हघ्साइड करते हैं होता है यह बंधिखना और जो होगा तो क्या होगा वोज मेंटिव मुविट क्या कहलाईगा को सबको यहां तक किसी कोई दिक्कत नहीं है यह भी प्यॉर बैंडिंग का केस है अब हमने दो तरह के मुव्मेंट पड़लिए हैन सेडां मॉंवेंट मॉंवेंट अब मैं बात करूगगा वर्टीकल बैंडिंग की और होडिजनल बैंडिंग की उसमें पता होना चाहिए निउट्रल एकक्सिज कब आएगी और जो जो होगी उसी के बबाउट जही की जब हम बेंडिंग भाइसिस के बाटे निकालेंगे हमेशा खिलिया रहे न तो बहुत जरूरी है जानना इधर देखो अब मैं बात कर रहा हूं तो किस तरह हो रही है वोज देखना है वर्टीकल बेंडेंग है इधर देखना क्या मैं एक मेंबर बना लूँ जंग से समझना है इधर क्लियर है यह हमारा कोई मेंबर क्लियर है क्लियर हमने कोई बार बनाई है यह फिर बीम बोल दो कुछ भी बोल दो क्या है रेक्टेंगूलर बीम है पील के लिए कि हम जानते हैं यह मारा प्लेन अब क्रोस-सेक्शन इसके बीच सिंसां मbourg होता है सब को पता है रोशी सेंटरॉड और यहां से दो एकमट होती है इसे हम बोलते हैं करें एक तो क्या है सेंटर більच स्ट्राइब और lawn ऑरी की सेंट्रड आपे लेक्स रावा आपकी सका कि सग्ढून dating जब रखें पिर भी लिखिंडल अरिजोंटल एक risky चीज है बहुत आसान हो यह दर देखते हो यह वाई वाई-ब्र disc मैं अन्य वर्टीकल एक्सिस वर्टीकल एक्सिस से क्लियल है अब मैं बात करहा हूं अब मैं वर्टीकल वर्टिकल बेंडिंग का मतलब वर्टिकल प्लेन में होगी तो वर्टिकल प्लेन क्या है उपर वाला है जैसे बैंडिंग हो रही होगी मैं यहां पर ले रहा हूं केस वर्टिकल बेंडिंग में किसका केस ले लूँ सैंग का ले लेते हैं पॉजिटिव बेंडिंग मुवमें की और यह वर्टिकल बेंडिक में से लग रहा है इसका मतलब इसके बीच में नूटरल फाइबर होगा और उसकी हमारी इसलिए उसको बोलते है उसने नूटरल फाइबर से रहा है उसे बोलेंगे रहा है और neutral surface plane of cross section पे जहां पे cut करेगा उसी line of action को हम बोलेंगे neutral axis इधर देखना और वो क्या होगा इधर देखो कि मैंने मान लिया क्या मान लिया क्या मानना है कुछ तो मानो लो में ना माने तो काम नहीं चलेगा कि हमारा यहां से लेके यहां तक कोई एक क्या है neutral आयब बने देखते रहूँ विश्टरे का होगा समझने कोज़ करना जिसने समझने कोज़िस की थोड़ा सा विजुलाइज भी करना पड़ेगा क्लियर एधर देखना देखते रहना एधर थोड़ी दिर के लिए इसको मिटा रहे है अब यह एक सर्फेस दिखाई दे रहा हो सबको जो मैंने कर रहा है है यह वह सर्फेस है जहां पर फाइवर की लेंथ बिल्कुल चेंज ही नहीं होगी कैसा को दिखाई दे रहा है और इसी सर्फेस को बोलते हैं क्या है नूटरल सर्फेस नूटरल सर्फेस है और यह कहां लाई करेगा देखो लाइस लुग यंद हॉरी जॉन्टल प्लेंश़ धियां से सुनना है कुस्ट्यों में आते हैं मतलNews अकर में वर्किकल बेंडिंग की बात कर रहा हूं दो वर्किकल बेंडिंग में जो-्णूटरल सर्फिस होगा क्या वो होरिजॉन्टल प्लेड में लाज नहीं कर रहा है Minhaj जा रहा है, अगर में बोल देता कि अगर यह horizontal bending है क्या है इफ क्या इफ इफ होरी जॉन्टल बेंडिंग लो इफ horizontal bending तो जो neutral surface होगा वो कहां लाई करता vertical plane में उल्टा हो जाता neutral surface lies in vertical plane क्याता जब horizontal bending की बात करेंगे तो neutral surface कहां करेगा vertical plane में लाई करेगा इसका मतलब अगर मैं इसको ऐसे horizontally bend कर रहा हूं लोग अंदर बोड की तरफ क्या वो जो एक surface दिखाई देगा हमको वो surface क्या दिखाई देगा इस vertical plane में आ रहा होगा वही neutral surface होगा क्या जाना अब मैं बोल लाओं कि neutral axis क्या होती है कि जब neutral surface जहां neutral surface जहां plane of cross section को cut कर रहा हूं कि इसका मतलब the line of intersection of neutral surface at the plane of cross section is known as neutral axis क्या इसकी line of intersection plane of cross section पर यह नहीं क्या देखो देखो सबको दिखाई दे रही है इसी को बोलते हम neutral axis यह जो हमारी क्या है neutral axis तो neutral axis की definition लिखनी है neutral axis की definition यहां लिख लेते हैं इता देखना इस्टर मार करके neutral axis होगी हमारी neutral axis क्या होगी the line of intersection of the line of the intersection of intersection of neutral surface neutral surface at the plane of cross section at the plane of cross section क्यतना क्लियर है कि plane of cross section पर ये neutral surface जिस line of action से cut कर रहा है वही क्या होगी हमारी neutral axis होगी और ये हमेशा किसी न किसी central axis से क्या करती है lie करती है and and neutral axis is always will कर लो will always will always lies one of the will always lies on one of the centroidal axis मजह आ गया centroidal axis इसका मतलब दो ही centroidal axis है या तो horizontal या vertical इसका मतलब अगर मैं vertical bending की बात करता हूँ तो neutral axis क्या horizontal centroidal axis के साथ लाई नहीं कर रही इसका मतलब in case of यही देख ले न for vertical bending for vertical bending for vertical bending neutral axis क्या होगी nothing but neutral axis neutral axis nothing but क्या होगी horizontal centroidal axis horizontal centroidal axis centroidal axis क्या इतना क्लियर सबको अब इधर देखो एक बार फिर से मैं repeat करता हूँ कि मैंने बोला अगर मैं vertical bending की बात करता हूँ vertical bending मतलब vertical plane में हो रही होगी यह वर्टिकल प्लेन है देखो बेंडिंग हो रही है और वर्टिकल प्लेन में बेंडिंग हो रही है इसका मतलब लेकिन बीच कोई ना कई एक ऐसे फाइबरर ओगां यह यह हमारा horizontal plane है, इस horizontal plane में लाई कर रहा है, और अगर यह neutral surface कहां intersection कर रहा है, plane और cross section पर, अगर line of intersection बना रहा है, तो किसी न किसी एक axis के साथ बना रहा हुआ, वही axis क्या कहला है, यह neutral axis, और यह हमेशा coincide करेगी किसके साथ, one of the central axis के साथ हमेशा coincide करेगी, अगर vertical bending है, तो central axis के साथ coincide करेगी, horizontal के साथ, अगर यह horizontal bending होती, या फिर यह ऐसे होती, तो इसके साथ coincide कर जाती, कैतना clear सब को, तो यह हमने देखा, vertical bending का case, vertical bending में दो चीज़ां याद रखनी है, कि एक तो क्या, vertical bending में neutral surface याद रखना है, क्या होगा, horizontal plane में लाई करेगा, और जो neutral axis होगी, वो किसके साथ coincide करेगी, horizontal central axis के साथ coincide करेगी, अगर कभी भी अगर यह वाला चीज़ भूल जाते हो, तो यह तीन चीज़ हमको क्या है, हमेशा याद रखनी है, clear है, just इसका opposite का हो जाएगा, horizontal bending में हो जाएगा, क्या इतना clear है सबको, very good, इधर ये को, मज़ा आ गया, अब हम देखते हैं, कि neutral axis यह हो गई, neutral axis के about हमने क्या निकाल लिया, सब कुछ कर लिया, और neutral surface के about भी हमने क्या है, सारी study कर ली, अब हम देखेंगे, कि यहां तक bending का सारा concept clear है, यहां तक bending का क्या है, सारा concept clear है, कल को कोई भी पूछ ले, कि hogging, hogging क्या होता है, सेगिंग क्या होता है, तो hogging is a bending movement, जिसका नाम है hogging, वो क्या होगा, negative bending movement होगा, अब एक sign convention और देख लेते हैं इनका, bending movement का sign convention, किस तरह से हम major करते हैं, इतर देखना, sign convention, sign convention of, sign, convention of bending movement, इतर देखना, कैसे देखते हैं, इतर देखना, कि यह कोई हमने cross section दिया, cross section का मतलब, हमने किसी भी member को बीच से चीर दिया, चीरने के बाद हम observe करेंगे left side और right side, इतर देखना, left side में अगर bending movement हमको इस तरह दिखाई दे रहा है, क्या यह bending movement clockwise है, और right side में अगर हमको क्या दिखाई दे रहा है, anti clockwise, तो यह जो sign convention होगा, जिसे बोलेंगे positive bending movement, और क्या positive bending movement का एक दूसरा नाम था, sagging, क्लिया रहा है, कल को यह बोल सकता है, sagging bending movement, इसका मतलब, plane of cross section, या फिर plane of cross section के left side में clockwise होगा, और right side में क्या होगा, anti clockwise होगा, ऐसे bending movement को बोलते हम sagging, और यह हमारा sign convention हम follow करेंगे, किताम में इसका उल्टा हो सकता है, तो उल्टे क साथ सारी चीज़ा consider करने है, clear है एक ही sign convention को follow करना है, अगर same sign convention को follow करके चलोगे, कभी mistake नहीं आएगी, कभी किताब का convention follow कर लिया, कभी class का follow कर लिया, फिर problem आ जाती है, अब दूसरा एक, दूसरा, negative कब होगा, इसका उल्टा, कुछ करना ही है, कि जब left side में, अगर bending movement हमें क्या दिखाई दे, anti-clockwise दिखाई दे, और right side में क्या दिखाई दे, clockwise देखो, ये clock जा रहा है, ये क्या anti-clockwise, इसका मतलब ये हुआ, ये क्रॉस section है, ये क्रॉस section है, इसको बोलते हम, negative bending movement, और इसका दूसरा ना में क्या, logging, क्या इतना clear है सबको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मैं जा रहा है, इदर देखो, अब हमको देखना है, क्या, अब हमको क्या देखना है, अब हम देखते है, support क्या होते है, क्योंकि, support जब तक हमको नहीं पता होगा, कि support पर reaction क्या आती है, support का नाम तो सबने सुना होगा, support का मतलब होता है, क्या, सहारा देना, किसको सहारा दे जिस तरह हमने support किया है, जिसको fees का कोई भी issue होड़ा है, जो पैसा pay नहीं कर सकता है, free of cost पढ़े, जिसने हमारी offline class किये हैं, और यहां की classes में अंतर देखना, एक percent भी change नहीं होगा, और even मैं यहां पर अच्छी से explain करूगा सारी चीज़े, कोई tension नहीं ले नहीं, क्लियर है न जिसको अगर मज़ा आए पढ़ने में, जिसको समझ आरी चीज़े, वो class देख सकता है आराम से, और अगर मज़ा आ रहा है, सच्ची में मज़ा आ रहा है, तो like भी करना है, और और अच्छा लग रहा है, तो उसको share करना अपने friends के बीच में, ताकि वो भी कुछ न कुछ स चीख सके, free of course चल रहा है, किसी कोई charge नहीं लग रहा है, ना share करने का पैसा है, ना देखने का पैसा है, ना like करने का पैसा है, clear है ना, इधर देखो, इधर देखो, अब दूसरी चीज मैं बात करूँए support की, ठीक है, support, ये तो सब को पता है, नाम से ही पता चल ला है, कि कि किसी ना किसी चीज को support देते हैं, तो इसका मतलब क्या है support यहां पर किस के point of view के साफ से हमें देखना है, कि अगर जैसे हमारे पास beams होती है, तो beam मतलब मानके चलो rectangular हो, circular हो, कैसी भी beam हो, क्या beam हवा में अपने अप लटकी रहेगी क्या, नहीं लटकी रहेगी, जैसे मानके इसका मतलब यह हुआ, कि अगर beam को ऊपर लटका के रखना है, तो कहीं न कहीं support देना पड़ेगा, और support देंगे, तो कहीं न कहीं एक reaction आएगी, जहां पर भी support होता है, वहीं पर normal reaction आती है, normal reaction का मतलब होता है, कि perpendicular होगी, और upward direction में भी हो सकती है, downward direction में भी हो सकती है, depend on the loading condition कि क्या load लग रहा है, क्या इतना clear है सबको, बिल्कुल clear है, इधर देगा, तो अब दूसरी चाहीं आती है, कि सर support होते कितने टाप के हैं, तो यहां पर तीन टाप के support पढ़ेंगे, support, taps, clear है न, और तीन और टाप के support में हमें पता हो न जी, किस support में कितने reaction आएंगी, और क अब ही बताऊंगा कि तुछ में कितनी reaction होंगी, इधर देगा, roller support को, यह मान के चलो कोई beam है हमारी, यह क्या है, beam, यह beam हवा में तो लटकी नहीं रहेगी, अगर हमने यहां पर beam रखी है, इसका मतलब इसे कहीं न कहीं support दे रहे होंगे, हमने एक side support माना है, वो क्या है roller support है इस roller हमने इस तरह का बना दिया, यहां पर roller लगे हुए, इसको हमने beam को support कर दिया, क्या इतना clear है, अभी समझे ना, अभी मैं बताऊंगा number of reaction कैसे हा रही है, दूसरी, दूसरी, दूसरा support, दूसरा support बोलते हम hinge support, hinged support, और इसी का दूसरा नाम है pin support, इस pin लगा दी, अभी इस पर यहां, hinge support और pin support, clear है, कैसा होता है, कि इस देखो, यह कोई beam है, इस देखो, यह कोई beam है, इस देखो, और यह क्या है, हमने यहां पर एक pin लगा रखी, सब को दखाई दे रही है, और नीचे का यह ग्राउन पर रखाई, इसके बाद तीसरा support, देख लेते हैं, उसके और fix support कुछ इस तरह का दिखाई देता है, fix का मतलब है, हिलना भी ने चाहिए, कहीं से भी, बिल्कुल क्या कर दो, welding कर दो एक तरह से, welding कर दो, तोड सकते हैं बस, ना हिला सकते हैं, ना डुला सकते हैं, इधर देखो, इस का मतलब, इस तरह का कुछ हमने representation कर दिया, यह आ सकती है, maximum reaction, यहाँ पर maximum number of reaction, और यहाँ पर maximum number of reaction, कल को यह भी बोलेगा, maximum number of unknown बताओ, unknown का मतलब ही क्या है, यहाँ, reaction होगी, क्योंकि reaction force, क्या होता है, hidden force होता है, जो हमें calculate करना होता है, पता नहीं रहता, clear है न, इधर देखो, तो अब मैं यहाँ पर number of reactions calculate करूँगा, इ अगर मुझे निकालनी है, reactions, in any support, किसी भी support में, अगर मुझे number of reactions निकालनी है, इधर देख लो, आज के बाद किसी को कोई तकलीप नहीं होगी, ना याद करना पड़ेगा, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, यहाँ से basic concept रो समझो, कभी भी चीज़ें याद नहीं करनी पॉइंट है, restricted motions, इधर देख, मज़ा आ गया, बस यह एक bracket हमको पता होना चाहिए, इसकी help से हम सारी चीज़े calculate करेंगे, इस टर मार कर लेना जितना कर सकते हो, अब यहाँ पर क्या है, मतलब number of reactions अगर हमें पता करनी है, तो number of restricted motion पता करने पड़ेगे, सबसे पहले तो हमे हमें पता चलेगा, कितने रुके हुए, restricted का मतलब कितने motion को रोग रखा है, तो सबसे पहले तो हमें यह पता होना जीए, कि कितने motion maximum possible हो सकते हैं, तो यहाँ पर जितनी भी study चल ले, 2D plane figure की बात चल लिए, याद रखना, 2D plane figure में, 3 motion possible हैं, और 3 motion क्या हैं, इधर देखो, first motion X direction में linear motion हो सकता है, हमाजा रहे हैं नहीं हा रहा, कि X direction में movement हो सकता है लोग, ऐसे, Y direction में movement हो सकता है, और इस plane में यह object क्या है, गूम भी सकता है, क्लिए रहे हैं, क्योंकि एक plane की बात हो रहे हैं, 2D plane, 2D plane में 2 dimension आएंगी, अगर मैंने A dimension ले रखिए, यह dimension, तो इसका possible है, maximum, और 3 motion को यह अब्जर्व करना है, 3 motion की help से बताएं किस में कितनी reaction आएंगी, क्लिए रहे हैं इधर देखो, यह हमारी क्या beam, simply supported beam, इसका मतलब यह हुआ, मतलब simply supported नहीं है, यह क्या roller support है, यह roller support है, means इस beam को मैं आगे पीछे ले आ सकता हूँ, बिलकुल ले आ सकता इसको आगे खीच सकते हैं, जो मैं यह arrow बना रहा हूँ, इसका मतलब यह जो arrow है, यह motion possible दिखा रहा है, यह आगे पीछे motion हो सकता है, एक्स डारेक्शन में, बिलकुल हो सकता है, क्या मैं इसको नीचे ले आ सकता हूँ, ग्राउंड के, बिलकुल नीचे ले आ सकता हूँ, इसका मतलब एक रेक्शन आजेगी, यह वर्टीकल रेक्शन लो, और वर्टीकल अपने लिख दिया, होरी यह जो अंडल रेक्शन तब आती जब इसे कोई यहां से रोक रहा हूँ, इसे तो किसी ने रोका नहीं, यह पिल लगा रखा है, यह यह रखा रखा है, तो इसको क्या मैं इसको उठा सकता हूँ, बिल्कुल उठा सकता हूँ, गोमा भी सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, किसी ने रोक रखा, इसका मतलब यह हुआ, यह motion भी possible है, और अगर यह motion possible है, दो motion possible है, एक restricted है, और जितने motion restricted होंगे, उतनी ही reaction आएंगी, तो एक motion restricted, एक ही reaction, तो number of reaction यहां लिख देंगे, number of reactions, number of reactions क्या है, one है, अगर कोई पूछ लेता है, तो that is क्या है, vertical reaction, most important है, vertical reaction, rb, clear है न, इदर जाओ, रोलर सपोर्ट में हमें पता चल गया, अब देखते हैं, hinge support, hinge का मतलब पिन लगी है, अगर मुझे इसे आगे खीचना है, पिन को तोटना पड़ कोई न कोई एक reaction आ रही होगी, vertical direction में, r vertical, vertical नहीं horizontal, horizontal खीच रहे हैं, एक reaction आ गई, क्या ground के नीचे लिए शकते हैं, नहीं लिए चकते हैं, एक और motion रोक दिया, इसका मतलब r vertical आ गया, क्या spin के अबार गुमा सकते हैं, बिल्कुल गुमा सकते हैं, लोग गुम गया, यह motion हम तर्क किलिए सबस् Reich को मतलब है MUR thought अब कर रखाएं अगर तो टूट सकता है आगे जा सकता इसका मतलब इसको रही होगी इसका मतलब होरिजंटल frist 통eso अभी गराइक्संन से अभी नहीं होना है कि सब्सक्राइध मतलब क्य포 मुट लिया कहीं ले सकते हैं वह कैल्कुलेशन बदाएगी हमारी डारेक्शन कहां आती है मैं कैल्कुलेशन करना जब सिखाऊंगा तब सब्सक्राइब हो जाएगा अभी टेंशन ने देरी अभी बस नंबर अब रेक्शन में फोकस करना कितनी आएंगी और और जूट जाएगा तो एक वर्टीक कि अगर मैं इसको भुमा रहा हूं तो यह मूवमेंट रेक्शन क्यों बोला कुछ और क्यों ने बोला हमने पहली क्लास में बताए था कि मूवमेंट इस दा कौज ऑफ रोटेशन मोशन अगर घूमेगा तो उसे रोकने के लिए रोटेशन मोशन ही रोक रहा होगा ना यह और अगर यह लीनियरली आगे मूव कर रहा है तो फोस आ रहा हुआ लीनियर रेक्शन आ रही होगी इसका मतलब रोटेशन वाले मोशन को जो रोकेगा उसकी वैसे मूवमेंट रेक्शन आएगी और ट्रांसलेशन मोशन को जो रोकेगा उसकी वैसे क्या हैगी लीनियर रे टीन्तल वर्टीकल एंड है कि मैं है कि टो मनिक इंडिकल और यहां लगा रहता निचे इन एक वाला एकल हुपल्प्थ सबए घरामार्च आए दोर होता है ंचंद गुम गूम ग्वं जाता है ये दोऑ्थ क्लोजर कई पूछन gesch APP गोलो थो पूश्य दूबब गेए तर ये यह कि इसका एक्जम्पल ऐा जाते हूँ कुछ देखने हो जो भी देखने जाते हो कोई दिक्कत नें इधने हैं तो सबसे पहली चीज गोगा नहीं की तरह काम करती है करती है कर दो कि ये खही दे रही इसका मतलब यह हुआ कि जो टैरेश है उसको ना नीचे लिए सकते नीचे लेगे तो खुद नीचे चले जो गए उपर ले तो क्या कि यहां तक किसी कोई डाउट नहीं होगा बहुत मज़ा आ रहा होगा मज़ा आ रहा है जल्दी से जल्दी क्या करो लाइक करो और जितने लोगों को सेर करो सारे अपने important topic रहता है, types of beams रहता है, types of beams में हमें ये भी पढ़ना है, statically determinate क्या होगा, indeterminate क्या होगा, वो मैं next lecture में, इसके बाद का जो lecture होगा, उसमें मैं discuss करूँगा, most important point है, उसको छोड़ना नहीं है, उस lecture को भी क्या है, देखना है, clear है, तो आज के लिए के, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.